एक ज़माने में एक छोटे से गांव में जो पहाड़ियों और सरसब्ज़ व शादाब मैदानों के दरमियान आबाद था, रूबी नाम का एक अजीब सा खरगोश रहता था। रूबी की सफ़ेद खाल सबसे नर्म थी और सबसे चमकती हुई भूरी आंखें जो जोश व खुरूश से चमक रही थीं। वो नई जगहें तलाश करना और जंगल के तमाम जानवरों से दोस्ती करना पसंद करती थी। एक धूप वाली सुबह रूबी अपने आरामदेह बिल से बाहर निकली और एक मुहिम जोई पर रवाना हुई। जब वो घूमते हुए रास्ते पर चली तो उसे एक रंगीन निशान नजर आया जिसमें लिखा था, जादू जंगल। रूबी का दिल जोश से एक धड़कन छोड़ गया। उसने इस जादुई जंगल के बारे में कहानियां सुनी थीं जो पुरअसरार मखलूक़ात और छुपे हुए ख़जानों से भरे हुए थे। खुशी की एक छलांग के साथ रूबी जादू के जंगल में दाखिल हुई। हवा फूलों की मीठी खुशबू से भरी हुई थी और ऊंचे ऊंचे दरख्त एक दूसरे से राज की बातें कर रहे थे। जब उसने जंगल की गहराई में खोज की तो रूबी ने सीमी नाम की एक छोटी बात करने वाली गुलहरी को देखा। सीमी के चेहरे पर शरारती मुस्कुराहट थी। हेलो रूबी, सीमी ने चहचहा। मैं देख रहा हूं कि अपने जादू के जंगल का रास्ता तलाश कर लिया है। क्या आप मेरे साथ खजाने की तलाश में जाना चाहेंगे? रूबी की आंखें खुशी से फैल गईं। वो हमेशा छुपे हुए खजानों को तलाश करने का ख्वाब देखती थी। हाँ सीमी, मैं पसंद करूंगा, इसने कहा। सीमी ने रूबी को जंगल में लेकर एक दरख्त की शाख से दूसरी शाख तक पहुंचाया। उन्होंने ऊंची और नीची झाड़ियों के पीछे और चट्टानों के नीचे छुपे हुए खजाने का सुराग तलाश किया। रास्ते में इनकी मुलाकात जंगल की दीगर मखलूक़ात से हुई जो बेताबी से इनके एडवेंचर में शामिल हो गए। वहाँ बीनी अक्लमंद अल्लो, लूसी चंचल गुलहरी और फरीदी मेहरबान हिरन था। लेकिन इससे पहले कि वो सीना खोल पाते, क्लियरिंग से एक आवाज़ गूंजी। उसने कहा कि ये सिर्फ वो लोग जो नर्म दिल और खालिस नियत रखते हैं खजाने को खोलेंगे। रूबी और उसके नए मिलने वाले दोस्तों ने एक दूसरे की तरफ देखा, ये समझते हुए कि उनके सफ़र ने उन्हें दोस्ती, मेहरबानी और मिलकर काम करने की अहमियत सिखाई है। उन्होंने अपने पंजे जोड़कर सीने के गिर्द दायरा बना लिया, उनके दिल मोहब्बत और शफ़क़त से भर गए। एक जादुई चमक के साथ सीने के इर्द गिर्द की बेलें खिल गईं जो एक दिलकश नज़ारे को जाहिर करती हैं। ये सोना या जेवरात नहीं थे जो अंदर पड़े थे, बल्कि कीमती किताबों का मजमुआ था। हर किताब में हिम्मत, तख़य्युल और मोहब्बत की कहानियाँ थीं।
जानवर आदेर अलिफादेर जमा हो गए, कहानियां बुलंद आवाज में पढ़े और एक साथ हंस रहे थे। इस दिन से वो जादुई जंगल के कहानी सुनाने वाले बन गए, जो आने वाले तमाम लोगों के लिए खुशी और इल्हाम फैला रहे थे। और इस तरह रूबी और उसके दोस्तों ने सीखा कि सबसे बड़ा ख़जाना चमकदार चीज़ों में नहीं पाया जाता, लेकिन इन बंधनों में जो हम बनाते हैं, जो मेहरबानी हम बांटते हैं और जो कहानियां हम सुनाते हैं। वो दोस्ती के जादू और कहानियों की ताकत को जादू के जंगल और उससे आगे लाते हुए हमेशा खुशी से रहते थे।